बात करेंगे एनआईओएस के बारे में। एनआईओएस का फुल फॉर्म होता है national institute of open schooling. ये 1979 में शुरुआत किया गया था और ये इसकी शुरुआत सीबीएसई ने की थी। सीबीएसई यानी central board of secondary education. अब हम देखते हैं कि what is NIOS. NIOS क्या होता है? बेसिकली ये एक ओपन स्कूल है। एनआईओएस क्या करता है? NIOS education through open distance learning, ये डिस्टेंस लर्निंग के लिए वैलिड है, ठीक है। और ये दुनिया का सबसे बड़ा लार्जेस्ट ओपन स्कूलिंग सिस्टम है, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसमें सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ एनरोलमेंट्स हुए हैं, सबसे ज़्यादा लोगों ने इसे सब्सक्राइब किया है, ठीक है। अब हम देखते हैं कि एनआईओएस का हेडक्वार्टर्स कहाँ है। तो एनआईओएस का हेडक्वार्टर्स है NIOS A twenty four twenty five institutional area sector two, sector sixty two, Noida, district Gautam Buddh Nagar, Uttar Pradesh two zero one three zero nine. और इसका वेबसाइट जो है वो है H T T P S N I O S dot A C dot in, ठीक है। अब देखिए एन आई ओ एस में कौन से लोग जो होते हैं जो कि एडमिशन ले सकते हैं। तो एन आई ओ एस में जो गरीब बच्चे हुए जो कि वो पूरी तरह से फीस नहीं भर सकते रेगुलर स्कूल्स की, वो इसमें एडमिशन ले सकते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे बहुत ही लेस फीस लिया जाता है, बहुत ही कम फीस लिया जाता है। इसमें ड्रॉप आउट स्टूडेंट्स, मान लीजिए कोई बच्चा है वो अपनी पढ़ाई पूरी नहीं कर पाया लेकिन अब करना चाह रहा है, तो वो अपने एजुकेशन को कंटिन्यू कर सकता है एन आई ओ एस के माध्यम से। और जिन्होंने टेंथ या ट्वेल्थ पास नहीं किया है तो वो, वो बच्चा भी यहाँ एडमिशन लेकर के आ, अपने सब्जेक्ट्स में पास कर सकता है, ठीक है। तो अब बात आती है कि क्या N I O S board valid है, क्या ये बिल्कुल ऑथेंटिक है, सही है? तो यस, ये हंड्रेड परसेंट सही है। क्यों? क्योंकि ये गवर्नमेंट, इंडियन गवर्नमेंट का एक पार्ट है, इंडियन गवर्नमेंट का एक डिपार्टमेंट है जो कि डिस्टेंस लर्निंग के लिए ही बनाया गया है, ठीक है। अब बात आती है कि क्या आप डॉक्टर, इंजीनियर, लॉयर और ये सब बड़े-बड़े पोस्ट पर जा सकते हैं टेंथ और ट्वेल्थ कंप्लीट करने के बाद एन आई ओ एस से? तो हाँ, यस, आप हंड्रेड परसेंट आप डॉक्टर, इंजीनियर, लॉयर वगैरह बन सकते हैं एन आई ओ एस से, आपने अगर टेंथ एंड ट्वेल्थ किया है तो। एक देखिए, एक फ़ायदा है एन आई ओ एस का कि इसमें जो क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं, इसका जो सिलेबस है वो थोड़ा सा आसान होता है with respect to other boards. Other जो जो स्टेट बोर्ड्स हुए या C B S E, I C S E वगैरह हुआ, उससे कंपैरेटिवली आसान आसान बोर्ड है ये, ठीक है। और क्या आप गवर्नमेंट जॉब में अप्लाई कर सकते हैं आफ्टर टेंथ और ट्वेल्थ फ्रॉम एन अगर आपने एन से टेंथ या ट्वेल्थ कंप्लीट किया है तो क्या आप गवर्नमेंट जॉब में अप्लाई कर सकते हैं? तो यस, आप बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि ये गवर्नमेंट की ही का ही एक बॉडी है, गवर्नमेंट ही इसे रिकॉग्नाइज किया है, ठीक है। तो होप आपको एन के बारे में एक बहुत अच्छी जानकारी मिली होगी। तो ऐसे वीडियोस को देखने के लिए हमारे साथ बने रहे और देखते रहे हमारा चैनल। तब तक के लिए धन्यवाद।